हेलो दोस्तों दोस्तों नेटफ्लिक्स पर फेयर प्ले नाम की एक नई इंग्लिश फिल्म रिलीज हुई है, hindi में भी अवेलेबल है। मूवी की टोटल लेंथ एक घंटा पचपन मिनट है। एंड टू बी ऑनेस्ट मुझे कुछ खास पता नहीं था फिल्म के बारे में। मैं मतलब नेटफ्लिक्स पर जो भी मूवीज सीरीज रिलीज होती हैं उनके टीजर ट्रेलर मैं देखता नहीं, कभी कभी देखता हूँ, तो मुझे कुछ भी पता नहीं था, तो मैंने इसको देखना शुरू किया। एंड कहूँगा कि मूवी का जो सेकेंड हाफ है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा, थोड़ा अच्छा लगा, थोड़ा मसालेदार लगा। एंड बहुत सारी चीज़ें सेकेंड हाफ में अवेलेबल हैं जो एक अच्छी डिश में होती हैं, मतलब खाने में मज़ा आता है, तो उसी तरह से इस फिल्म को कहीं ना कहीं देखने में मज़ा आता है। हालांकि मूवी की जो राइटिंग है, जो ट्रीटमेंट है, जो पोटेंशियल है एंड जो और चीज़ें हैं वो पूरी तरह से टाइट नहीं है, मतलब आपको पूरी तरह से हुक एंड बुक नहीं कर पाती। एंड लगभग आधा घंटा होगा या चालीस मिनट रहे होंगे, लगभग फिल्म एक घंटा पंद्रह मिनट की रह गई थी। तो वहाँ तक इसने मुझे बहुत परेशान किया, मतलब ना तो ज़रा भी इंटरेस्टिंग थी ना ज़रा भी इंगेजिंग थी एंड कुछ भी ऐसा नहीं था। मतलब मेरा मन तो ये कर रहा था कि मैं फिल्म को छोड़ दूँ, क्योंकि बैलरीना जैसी घटिया फिल्म मैंने अभी देखी जिसमें कहानी के नाम पर कुछ भी नहीं था, तो मैं एक दिन में दो दो घटिया फिल्में नहीं देखना चाहता था। एटलीस्ट हॉलीवुड की तो नहीं देखना चाहता था, बॉलीवुड की होती तो एक बार को चल भी जाता। तो फिर धीरे धीरे किसी तरह से मूवी निकली, चालीस पैंतालीस मिनट निकल गए, पचपन मिनट निकल गए। उसके बाद लगभग जो एक घंटा है फिल्म का जो सेकंड हाफ है, वहाँ से चीज़ें थोड़ी इंटरेस्टिंग होना शुरू हुई जब उन दोनों के बीच चीज़ें ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। तो कहानी कुछ यूँ है कि एक फंड फर्म में दो लोग काम करते हैं, मतलब एक लड़का है एक लड़की है, एमिली और ल्यूक, दोनों कपल हैं, दोनों ने एंगेजमेंट कर ली है एंड उनका शादी करने का प्लान है। लेकिन एमिली को उस फर्म में पीएम बना दिया जाता है, मतलब किसी ऊंचे पोस्ट पर उसको जॉब मिल जाती है, मतलब उसका प्रमोशन हो जाता है, मुझे ऐसा कहना चाहिए। एंड जो लूक है, जो उसका बॉयफ्रेंड है, वो उसके नीचे काम करता है, तो वही जाहिर सी बात उसका ईगो हर्ट हो जाता है एंड उसके बाद दोनों के बीच चीज़ें ख़राब होने लगती हैं, रिश्ते बिगड़ने लगते हैं। एंड उसके बाद जो ड्रामा है, जो मसाला है, जो तू तू मैं मैं है, जो भसड़ है, वो आप खुद ही देख पाएंगे यहाँ पर फिल्म में। तो एक मोमेंट यहाँ पर वो भी आया जब एमिली ने लूक पर रेप का इल्ज़ाम लगाया, तो चीज़ें काफ़ी ख़राब हो जाती हैं। तो वही लगभग जो सेकेंड हाफ है वो मुझे थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा, एंगेजिंग लगा एंड देखने लायक लगा। एंड वहाँ पर पहुँचने के बाद मेरा मन नहीं किया कि अब मैं इस फिल्म को छोड़ूँ। हाँ ये ज़रूर है कि बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं है, मतलब ज़रा भी एक्साइटिंग नहीं है, ज़रा भी इंटेंसिटी नहीं है एंड कुछ भी ऐसा नहीं पूरी फिल्म में पूरे दो घंटे की लेंथ में जो आपको पूरी तरह से हुक एंड बुक करके रख पाए या फिर आपको मजबूर करे कि मुझे ये मूवी देखनी है या मुझे अब रहा नहीं जा रहा, मुझे जानना है और जानना है और जानना है, तो वो चीज़ें इस फिल्म में कहीं भी नहीं है, ज़रा भी एक्साइटिंग नहीं है, एक्साइटमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है। बस ये है कि सेकेंड हाफ में जो ड्रामा है, जो मसाला है, वो थोड़ा एंगेजिंग हो जाता है, थोड़ा इंटरेस्टिंग सा हो जाता है, ये है। बाकी यार जो डायरेक्टर हैं उनका ये डेब्यू था एंड उन्होंने जो फीमेल है वो, तो उन्होंने मतलब क्या ही बनाया, मतलब पहले चालीस मिनट जैसा कि मैंने कहा मुझे बहुत बोर किया फिल्म ने, ज़रा भी इंटरेस्टिंग एंगेजिंग राइटिंग बहुत ढीली पेसिंग बहुत स्लो फील हो रही थी फर्स्ट हाफ में, तो उसको थोड़ा अच्छा करके रखना चाहिए था, कुछ ऐसा रखना चाहिए था कि लोग इन्वेस्ट हो पाएँ, एटलीस्ट किसी वजह से देख तो पाएँ, तो वो वाली चीज़ ही नहीं थी यहाँ पर फिल्म में। तो ये है भाई। बाकी इसे ज़्यादा review लंबा खींचने की ज़रूरत नहीं है। मूवी में कोई खास ट्विस्ट एंड टर्न नहीं है, कोई सस्पेंस नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई थ्रिल नहीं, तो ये है। बाकी एक्टिंग की मैं बात करूँ तो भाई Phoebe Dynevor नाम है एमिली का, जिसने प्ले किया है, बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है, बहुत अच्छा काम किया है। एंड वैसे ही लूक ने, एडलिन एन हैरिच करके उसका कुछ नाम है, तो उसका भी काम मुझे बहुत अच्छा लगा, बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है दोनों ने ही। दोनों की जो केमिस्ट्री है, जो बॉन्ड एंड जिस तरीके से दोनों के बीच तू तू मैं मैं चल रही है, जो कुछ भी देखने को मिला उन दोनों कैरेक्टर्स में, वो अच्छा है। तो ये है भाई, इससे ज़्यादा फिजूल में मतलब बात करने की ज़रूरत नहीं है। तो just two and half star out of five या फिर थ्री ले लो, मतलब थ्री से ज़्यादा तो मतलब ये डिजर्विंग नहीं है कहीं से भी किसी भी एंगल से। ऊपर से काफ़ी सारी गालियाँ हैं, सेक्स है एंड न्यूडिटी भी है थोड़ी बहुत। तो ये है भाई फिल्म। अब बाकी मैं तो नहीं कहूँगा कि हाईली रिकमेंडेड है, फ्री बैठे हैं, टाइम पास करना है तो देख सकते हैं। बाकी मैंने अपना review दे ही दिया है, चालीस पैंतालीस मिनट तक इसने मेरे दिमाग का बहुत ज़्यादा दही किया है। तो ये है, आपने देखी है, लिख के बताना आप लोगों को इस पर क्या take and like share subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you.